सबसे पहले तो आप सभी लोगों को तुलसी विवाह की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो आज मैं फ़र्स्ट टाइम एकादशी का व्रत रखी हूँ मतलब ये तुलसी विवाह की जो एकादशी आती है तो ये वाली व्रत मैं पहली बार कर रही हूँ। तो मुझे मतलब जो भी पता है उस हिसाब से मैं पूजा कर रही हूँ। सबका पूजा करने का अपना अलग अलग तरीका होता है, फिर भी अगर आपको लगता है कि कुछ चीज़ और करनी चाहिए तो आप कमेंट में ज़रूर से मुझे बताइएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर आटा लिया है, तो आटे से हमारे यहाँ पर चौक बनाया जाता है। तो मैंने यहाँ पर एक छोटा सा ऐसे ही डिज़ाइन बना दिया है, चौक बना दिया है। फिर सिंदूर लिया है मैंने, मतलब स्नान कराने के बाद सिंदूर लगा दिया है मैंने, जड़ में लगाया है। कुछ लोग पत्तों पर भी लगाते हैं, लेकिन तुलसी जी के जो पत्ते हैं ना वो सिंदूर से ख़राब होने लगते हैं, तो इसलिए मैं जड़ में ही लगाती हूँ। उसके बाद यहाँ पर वस्त्र पहनाया है मैंने, तो उसमें मैंने एक चुंदरी पहना दी है और अब मैं बिंदी लगा रही हूँ। तो जो भी आप बिंदी चूड़ी जो भी आपके पास है मतलब वो आप चढ़ा सकते हैं। तो वो मैंने श्रृंगार का सामान तुलसी माता को चढ़ा दिया है। और इसके बाद में मेरे पास ये कलावा है, तो कलावा को क्या करना होता है ना कि आप पेड़ से मतलब चारों तरफ लपेट करके इसको बांध देते हैं। और अगर आप चाहें तो आपके पास अगर सफ़ेद धागा है तो उसमें उसमें पीला हल्दी लगा करके उसको भी बांध सकते हैं। और यहाँ पर मीठे में मैंने किशमिश थोड़ा सा लिया है, आप चाहें तो किशमिश गुड़ कुछ भी चढ़ा सकते हैं। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो होता है वो गन्ना होता है, तो मुझे यहाँ पर एक पूरा गन्ना नहीं मिला है, मतलब एक जूस वाले शॉप से मैं लेकर आई हूँ, तो ये छोटे-छोटे गन्ने मैं लेकर आई हूँ दो। तो इसको भी मैंने तुलसी माता को मतलब टच करा करके रख दिया है, फल को भी रख दिया है। तो यहाँ पर मैं पाँच छः तरीके का फल चढ़ा रही हूँ। और अब बारी आती है दिया जलाने की। तो मेरे यहाँ आज का मौसम बहुत ही ज़्यादा मतलब आ, क्या कहा जाता है वो बादल वाला है, तो बहुत ज़्यादा ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं। मुझे लग रहा है दिया कैसे जलेगा, इसलिए मैंने यहाँ पर ना क्या किया है, नारियल का जो शेल होता है उसको रखा हुआ है, उसको मैं ऐसे आगे करके दिया जला लेती हूँ। मैंने देखा कि इस तरीके से दिया जल भी जाता है। तो यहाँ पर मैं पांच दिए जला रही हूँ। और मैंने ना जो कच्चा धागा होता है उसकी ही बाती बनाई है, तो मैंने यहाँ पर 108 बाती बनाई है। पांच दियों में मैंने 108 बाती लगाई है। तो देखिए मैंने सारे दियों को जला दिया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। हवा बहुत ही ज़्यादा तेज़ चल रही है, बार बार दिया बंद हो जा रहा है, तो मुझे यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा संभालना पड़ रहा है ताकि मेरे दिया बुझे नहीं। अब थोड़ी देर अगर ये जल जाएंगे ना तो देखिए फिर दिया जलने लगेगा, फिर परेशानी नहीं होगी। लेकिन हवा बहुत ही ज़्यादा तेज़ है, मौसम बहुत ही अच्छा है, सुहावना है, बारिश का मौसम है यहाँ पर। और सारे दिया मैंने जला दिए हैं। तो अब मैंने क्या किया ना, सबको जब सब थोड़ी देर जल गए तो सबको मैंने एक प्लेट में रख लिया है। और अब मैं माता जी को मतलब तुलसी माता को दिया दिखा देती हूँ। और सबसे लास्ट स्टेप बचता है कपूर जलाना। तो अब मैं कपूर जलाने की भी तैयारी कर रही हूँ और उससे पहले मैंने यहाँ पर जो काला तिल होता है ना, वो डाल दिया है। आप चाहे तो यहाँ पर काला तिल या सफ़ेद तिल भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर तुलसी माता जी से मैं प्रार्थना कर रही हूँ। आपकी जो इच्छा हो आप वो कह सकते हैं तुलसी माता से। और यहाँ पर देखिए लगभग पूजा समाप्त होने वाली है। अभी क्या करना है, सबसे लास्ट में कपूर जलाना है। कपूर जलाने के बाद हमें आरती कर लेनी है। तो ये सबसे लास्ट स्टेप होता है आरती करना। तो यहाँ पर मेरी वीडियो थोड़ी अच्छे से शूट नहीं हो पाई है। तो यहाँ पर मैंने आरती कर लिया है और सबसे लास्ट में एक बार फिर से मैंने अपने दिया को जला दिया है। मतलब मैं बीच बीच में इसको देख भी रही हूँ ताकि दिया बंद ना हो। हवा बीच बीच में बहुत तेज़ हो जा रही है। तो बस इसी वजह से वैसे मेरी पूजा हो गई है। अगर आप लोगों को लगता है कि कुछ भी और हम यहाँ पर कर सकते थे पूजा में तो आप कमेंट में ज़रूर से बताइएगा।